Hello everyone, welcome back to my channel. आज मैं आप लोगों के साथ एक बहुत ही यूनिक और easy recipe लेके आई हूँ। बहुत ही dessert आप बनाते होंगे घर में, लेकिन इस dessert को बनाने के बाद आप बोलेंगे कि क्यों हम इसको पहले नहीं बनाए। ये खाने में जितना आसान है, बनाने में भी उतना ही, बस पाँच से दस मिनट में बन के रेडी हो जाता है, ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। अगर आपके घर में अचानक मेहमान आ जाते हैं, आपके पास दूध पड़ा है और bread पड़ा है, तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए बिल्कुल मत भूलिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैंने यहाँ पे पैन में दूध लिया हुआ है एक कप और उसमें मैंने चीनी दो चम्मच ऐड करा हुआ है। आप चीनी आपके टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड कर सकते हैं। अभी फ्लेम मैंने ऑफ रखा हुआ है और then मैंने इस पर ऐड कर रही हूँ दो और हाफ चम्मच, यानी कि ढाई चम्मच मैंने यहाँ पे milk powder ऐड करा हुआ है। आप कोई सा भी ब्रांड का ले सकते हैं। और अभी हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे लम्प्स फ्री होने तक। Then flame को अभी मैंने ऑन कर दिया हुआ है, आप देख सकते हैं, और इसको बॉयल होने के लिए छोड़ देंगे और इसको ठीक होने तक छोड़ेंगे। आप देख सकते हैं साइड में मलाई जो है अच्छे से निकल रहा है और अभी इस स्टेज पे हम इसको कंटिन्यू स्टर करेंगे और हाई फ्लेम पे इसको कुक करेंगे जब तक ये ठीक ना हो जाए। ज़्यादा थिक नहीं करना है, बस इसी कंसिस्टेंसी में हमको रखना है। और अभी मैंने यहाँ पे ऐड कर रही हूँ एक चम्मच पिस्ता को मैंने अच्छे से ग्रेट कर दिया था, उसी स्टेज पे ऐड करना है और इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अभी मैंने आधा जो है निकाल दिया हुआ है और थोड़ा सा यहाँ पे बचा के रखा हुआ है। Then एक कटोरी में मैंने दो बड़े चम्मच milk powder और दो चम्मच मैंने यहाँ पे लिया हुआ है दूध। तो इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और जो बचा हुआ हमारा मिक्सचर था उसमें हम ऐड कर लेंगे। इसको हम ज़्यादा थिक नहीं करेंगे क्योंकि हम इसका khoya बनाएंगे। तो अभी मैंने इसमें ऐड करा हुआ है और इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। हाई फ्लेम पे ही हम इसको करेंगे, इसको लो हीट पे करने की ज़रूरत नहीं है, हाई फ्लेम पे करेंगे ताकि जो khoya है बन के पाँच मिनट या चार से पाँच मिनट में बन के रेडी हो जाएगा। अभी इसको कंटिन्यू स्टर करने के बाद मैंने इसमें अभी ऐड कर रही हूँ क्रीम, यानी कि मलाई। अगर आपके पास डेयरी वाला है आप ऐड कर सकते हैं। मेरे यहाँ पे घर के घर बना हुआ मलाई था तो इसमें मैंने दो चम्मच ऐड करा हुआ है और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। लम्प्स नहीं होना चाहिए क्योंकि अगर इसमें लम्प्स हो जाएगा तो जो khoya हम बनाते हैं ना उसमें भी लम्प्स रह जाता है। हमको एकदम स्मूथ वाला khoya चाहिए। अभी कंटिन्यू इसको स्टेयर करते जाएंगे और इस स्टेज पे मैं यहाँ पे ऐड कर रही हूँ देसी घी। तो घी मैंने यहाँ पे एक छोटे चम्मच ऐड करा हुआ है। अगर खोए में आप घी ऐड नहीं करते हैं ना तो क्या होता है, नीचे से वो लगता है और बहुत ज़्यादा कढ़ाई में ही रह जाता है। तो इसमें अभी मैं इसको मिक्स कर रही हूँ और अभी देखिए ठीक हो रहा है, हमको ज़्यादा ठीक भी नहीं करना है। अब ये ठीक हो गया है। इसी स्टेज पे मैं इसको फ्लेम को बंद कर दूँगी और इसको गर्म में ही रख लूँगी और साइड कर लूँगी। अभी यहाँ पे मैंने लिया हुआ है bread, आप कोई सा भी bread ले सकते हैं। मैंने मेरे पास ये छोटे वाला bread था और ये व्हीट फ्लोर का bread नहीं है, नॉर्मल वाला वाइट bread है। तो इसका जो सारे कॉर्नर है मैं इसको कट कर लूँगी। सारे एजेस को कट करने के बाद हम इसको स्वीट बनाएंगे। तो इस कट करने के बाद ये जो एजेस मैंने रखा हुआ है आप इसको भी वेस्ट में जाने नहीं दूंगी। इसका भी रेसिपी मैं अगले रेसिपी के साथ आपके साथ शेयर करूँगी। अभी हम इसको अच्छे से ऐसे बेल लेंगे क्योंकि हमको थोड़ा ये मोटा रहता है तो इसको पतला करेंगे तभी हमको टेस्ट अच्छा लगता रहता है स्वीट में।
इसे रोल करने के बाद आप देख सकते हैं इतना ही थिन हो गया है। इस स्टेज पर जो khoya हम बनाए थे इसे रख लेंगे और इसको एक अच्छे से रोल कर लेंगे। इसमें ज़्यादा khoya नहीं लगता है, जैसे ही एक अंदर में एक स्टफिंग टाइप का रहता है ना, उसी साइज़ पे हमको बनाना है। और कॉर्नर में लास्ट में मैंने थोड़ा सा पानी ऐड करके इसको हम अच्छे से रोल कर लेंगे, नहीं तो क्या होगा ये खुल जाता है। और सेम सारे ब्रेड में मैं बना लूँगी। ये बहुत ही easy recipe है, आप घर में अगर बनाते हैं ना, मैं जब पहली बार बनाई तो मुझे बहुत ही अच्छा लगा, आपको पता भी नहीं चलेगा कि ये ब्रेड के बनाया हुआ है। अभी सारे मैंने यहाँ पे रख दिया हुआ है, एक प्लेट में सर्व कर रही हूँ। और उसके साथ हम जो पहले बना के रखे थे मिक्सचर, यानी कि मलाई का मिक्सचर, उसको मैं ऐड कर रही हूँ। अगर वो ठंडा हो जाता है तो आप उसमें आधा कप या वन फोर्थ कप दूध गर्म वाला ऐड कर दीजिएगा। तो ध्यान रखिएगा जो मलाई हम डालेंगे वो गर्म होना चाहिए, यानी ज़्यादा गर्म भी नहीं, वो ल्यूक वार्म से थोड़ा सा ज़्यादा होना चाहिए, तभी टेस्ट अच्छा आता है। अब इसके ऊपर सारे मैं ऐड कर लूँगी और इसमें थोड़ा सा चेरी और थोड़ा सा पिस्ता को मैं सजा लूँगी। आप चाहो तो आप ऐसे ही सर्व कर सकते हो। ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है, बनाने में भी बहुत ही ईजी है। आप देख के पता चल जाता होगा आपको, ये आपको पता भी नहीं चलेगा कि ब्रेड से बनाया हुआ है। आप इसको रेसिपी को ज़रूर घर में ट्राई करिए, फिर मुझे कमेंट करके बताइए कि कैसा लग रहा है। अगर आप इस रेसिपी को पहले ट्राई नहीं किया तो इस वे में ट्राई करिए। बस एक ही मिक्सचर बनाना है और उसमें थोड़ा सा हमको बाद में ऐड करना है milk powder और दूध, तो हमारा बन के रेडी हो जाता है। दोबारा भी हमको डबल बनाना नहीं रहता है या फिर khoya अलग और दूध अलग बनाना नहीं होता है, है ना। बहुत ही easy recipe. तो इस स्वीट डिश को ट्राई करने के बाद मैं गारंटी के साथ बता सकती हूँ आप इसको बार बार ट्राई करेंगे, बिल्कुल भी नहीं पता चलेगा कि ये ब्रेड से बनाया हुआ है। अचानक मेहमान आए तो इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई करिए। और अगर नए हैं मेरे चैनल पे तो सब्सक्राइब करिए, साइड में जो बेल आइकन है उसको क्लिक करिए और लाइक कमेंट शेयर करना बिल्कुल मत भूलिए। तो मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय।